बहुत चुके हैं मध्यपरदेश के बेहत चमतकारी मंदेर हर्किया खाल बाला जी यहाँ पर भक्तों की सच्चे मन से की हुई हर मनत बाला जी जरूर पूरी करते हैं मंदेर में आये हुए शर्धालू क्या कहते हैं आप खुद ही सुनिये कि सारे जिसके शादी नहीं होती है जिसके संबन नहीं होते हैं जिसके जगड़े हैं विमारी हैं चाहिए ती भी बड़ी बिमारी है चाहिए चाहिए के इंसर तक की बिमारी हो यहां से ठीक होके जाते हैं कि महिमा इसनी अफ़म पराद है कि तालेक मन की बात खुछ समझा है तो बोलने की भी जरौत नहीं करें क्या नाम है अफ़का और कहा से आये हैं मैं अम्रितर जेश्ट प्यूद्या वाणिश्ट लोग सरफभी बात इंडॉर से आये हैं भगवान बाला जी जो भी हमें भक्त पदाते हैं उनकी सारी मनोकामनाय पूर्ण करते हैं अगर किसी को कोई बिमारी है अगर किसी के घर में कोई दिक्कत है तो वो सारी पूरा उसका लाव उठा सकते हैं कि अपनी मनों कामना पूर्ण करके अपना आश्रिवात पात करते हैं आप सभी से जुजारीशे यहां आकर परमात्मा की गर्बाव में नमन करें इन धोग लगा कर जो भी मनों कामना मांगेंगी अवश्य पूर्ण होगी जय स्री राम जय हो हनुमान दागाती मुझे भी हां मंदीर में आके बहुत शांती और सकुम मिलता है मैं भी यहां पर पिछले तीन मंगलवार से कंटिनूद हनुमान जी हमको इंदोर से बुला रहे हैं बिना निर्भिग न हम यहां आते हैं दर्शन का लाव उटाते हैं और आने वाले समय में अच्छे दस प्रद्रागिन का प्रोग्राम होगा अच्छा मेला रामडी लाव अगेरा सब लगेगी सभी फक्तों से निवेतन है अधिक से अधिक संख्या में आता है उसका लाव है यहां आने के बाद मेरे ऐसे से कारीपोर्ण होए कि मैं अभी खुलकर बोल भी नहीं सकती और मेरे जो पिछले कमर में जो तक्लीफ सी दर्द था उसमें भी मुझे बहुत मिला है और अच्छा इलाज होता है जैसे बादों मताजी में जो ठीक होते हैं वेसे यहां पर इनक पर जब देश के नीमत जिले में सतित है मंदिर बड़े शक्ति-शाली मंदिरों में से एक है तो इस्थानिये के साथ-साथ यहां पर दूर दरास से भी लोग बाला जी का दर्शन करने आते हैं ध्वूत पिशाच प्रेत बाधा जैसे अनेक समस्याय लेकर शर्धालू मंद मंदिर में प्रवेश मात्र से उनकी सभी समस्याएं बजरंग बली जी अपने आप दूर कर देते हैं। और उन पर बाला जी की कृपा होती है और संतान सुक की प्राप्ति मिलती है। दोस्तो हमारा मकसद है देश के कोनी कोने से प्रसिद मंदिरों का दर्शन कराना। आप से बस इतनी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को जादा से जादा शेयर करें। और कमेंट में लिखे जैब बचरंग बली। और जाते जाते चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। झाल करें।